तुड़ेश टॉपिक इस प्रेजन्टेशन लेयर प्रेजन्टेशन लेयर का क्या वक है प्रेजन्टेशन लेयर ट्रांसलेट और फॉर्मेट डेटा ठीक, प्रेजन्टेशन लेयर क्या करता है हमारा जो मैसेज या डेटा होता है और उसको encrypt करके तब प्रांटफर करता है ताकर कि कोई security issue ना है presentation layer हमारा data को translate और format के लिए यूज होता है कि हम अपने data को एक encrypted form वे भेजें presentation layer को हम syntax layer भी कहते हैं क्या कहते हैं? syntax layer और security के लिए encryption, decretion यूज होता है हमारा जो message है वो एक key के through encrypt होता है जिससे सिर्फ receiver side पे receiver ही decrypt कर सकता है तो वो हमारा message जो है secure form में transfer होता है receiver तब जो हमारा data है अगर वो बड़ा है तो वो compress करके भेजता है sender तो वो भी किसका काम होता है? presentation layer का कि जो हमारा अगर data बड़ा है तो वो उसको compress करके तब भीजे यह हमारा presentation layer का work है में हमारा half-man code हो गए रयूद होता है presentation layer में encoding और decoding encoding decoding क्या है यही encryption किया तो encrypt किया तो encode किया decryption किया तो decode कर दिया और syntax layer क्यों कहते हैं इसको because it deals with semantics और syntax of data यह हमारा semantic और syntax को देखता है इसलिए हम इसको syntax layer कहते हैं http uses presentation layer to display the web page तो हम web page देखते हैं ना तो presentation layer के help से ही वो web page हमेश होता है कोई भी change या कोई भी modification अगर होती है तो वो हमारी presentation layer पर होती है इसके कुछ important protocols हैं जैसे कि हमारा SKI, EBCDIC, JPG, MPEG ASK क्या है? American Standard Code for Information Interchange जैसे कि कोई भी value है जैसे कि A सब्सक्राइब होती है 65 तो जो हमारा data अगर encrypt करने के अगर हमने encryption encrypt करके data transfer किया है तो फिर उसके value होती है 65 और वो किसको पता होगा सिर्फ रसेवर को पता होगा क्योंकि हमने तो भेजा क्या है A लेकर उसको पता है कि उसमे 65 भेजा है ना कि A तो इस तरी के से यह सार प्रोटोकॉल हम presentation layer में यूज करते हैं जिसमें EBCDIC, ASK, JPG और MPG format यूज होता है presentation layer में बस इतना ही है आगे हम next के lesson में देखेंगे presentation layer is complete आगे आगे